रुक करते हैं अगली खबर का। केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman के बजट 2023 घोषित किए जाने के बाद राजनीतिक नेताओं की तरफ से अलग अलग बयान दिए जा रहे हैं। इसी कड़ी में अलवर सीए सीए ब्रांच के चेयरमैन Amit अग्रवाल ने इस बजट को टैक्स के मामले में बेहतर बजट बताया है। इस दौरान हमारे संवाददाता समर गुप्ता ने Amit अग्रवाल से खास बातचीत की है।
आज केंद्र सरकार द्वारा जो वित्त मंत्री हैं nirmala sitharaman, उनके द्वारा बजट पेश किया गया है 2023-24 का। उसको लेकर किस तरह का एनालिसिस है, उसके लिए सबसे महत्वपूर्ण जो एक आप ये माने कि मापदंड है, वो होते हैं चार्टेड अकाउंटेंट। उनसे बेहतर टैक्स को लेकर या बजट के एनालिसिस को लेकर कोई बेहतर बात बता पाए, ये संभव नहीं हो पाता। तो हमारे साथ अलवर जो ब्रांच है सीए, उसके जो अध्यक्ष हैं Amit अग्रवाल जी, उनसे हम बात करने आए हैं और उनसे जानेंगे। सबसे पहला सवाल शॉर्ट में बताएँ आप कि बजट का एनालिसिस क्या कहता है, कितना ज़्यादा बेनिफिट होगा पिछले बजट से लेकर या कितने ज़्यादा उसमें टूल्स हैं?
देखो, मेरा ये मानना है जो बजट पेश किया गया आज फाइनेंस मिनिस्टर ने, वो बहुत अच्छा बजट है।
जी।
करदाता की जेब में कुछ ना कुछ पैसा बचेगा ही, क्योंकि जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है 87 के ए के अंदर जो रिबेट मिलती थी पहले 5 लाख को, उसको बढ़ा के 7 लाख कर दिया गया है।
जी।
और टैक्स स्लैब में भी चेंज किया गया है। अगर कोई करदाता न्यू टैक्स रेजिम में टैक्स भरता था, रिटर्न फाइल करता था, तो उसको कहीं ना कहीं बेनिफिट होगा 100%। और जो पहले ओल्ड रेजिम गवर्नमेंट की जो मंशा है वो ये है कि जो व्यापारी, जो व्यापारी दल है या फिर करदाता है वो ओल्ड रेजिम से न्यू रेजिम में शिफ्ट होए। सैलरी क्लास के लिए भी बेनिफिट दिया गया है। पहले अगर कोई सैलरी क्लास ओल्ड रेजिम में टैक्स भरता था तो उसको स्टैंडर्ड डिडक्शन जो मिलती थी पचास हज़ार की, वो अगर कोई सैलरी पर्सन न्यू रेजिम में रिटर्न भरना चाहता था तो नहीं मिल पाती थी। तो उसको न्यू रेजिम में भी गवर्नमेंट ने इस बजट के थ्रू लेके आ गई है कि अगर कोई सैलरी पर्सन है न्यू टैक्स रेजिम में अगर वो टैक्स भरता है तो उसको पचास हज़ार की स्टैंडर्ड डिडक्शन मिलेगी। इसी तरह अपने बुजुर्गों के लिए भी जो एफ डी की जो हाई रेट्स की जो एफ डी थी, हाई रेट, हाई रिटर्न वाली, जो साढ़े सात परसेंट वाली थी, उसको भी बढ़ा के पंद्रह लिमिट, पंद्रह लाख से तीस लाख कर दी गई है। ऐसे जो अपने महिलाएं हैं उनके लिए भी स्पेशल रेट ऑफ एफ डी के लिए साढ़े सात परसेंट की गवर्नमेंट लेके आई है। तो मेरे हिसाब से ओवरऑल ये बजट बहुत अच्छा है। कैपिटल गेन टैक्स जैसे गोल्ड का न्यू, न्यू गोल्ड से जो गोल्ड होता है, डिजिटल गोल्ड है, उसको फिजिकल में कन्वर्ट करने पे जो कैपिटल गेन टैक्स है उसको माफ़ कर दिया गया है, वाइस वर्सा।
अच्छा, इसको छोटे शब्दों में क्या माना जाए कि ये देश की आर्थिक व्यवस्था को सुधारेगा या आम आदमी की जो बेरोजगारी की बात की जाए, युवाओं को आर्थिक सुदृढ़ता की बात की जाए, गरीबी में स्थिरता की बात की जाए, उसमें कुछ चेंजेस लाएगा या सिर्फ कहीं ना कहीं देश की आर्थिक व्यवस्था सुधार का एक बजट बन जाएगा?
देखो, करदाता की जेब में अगर पैसा बचता है तो वो उसका बेनिफिट ही है, और इस बजट से करदाता की जेब में पैसा बच।
जी। हम्म। भी करेगा। और सबसे अहम बात है कि पैन कार्ड लोगों की आइडेंटिटी बनेगी। आइडेंटिटी मतलब उसकी जो संपूर्ण जानकारी है उस पैन कार्ड के माध्यम से सरकार तक जाएगी, सरकार से जुड़ी हुई जानकारियाँ उसके एक पैन कार्ड के माध्यम से कहीं ना कहीं उस तक भी पहुंचेंगी। ये भी महत्वपूर्ण बात है। अलवर से खबर फास्ट के लिए मैं समर गुप्ता।